हार्दिक ने पहले कप्तानी, फिर अपने बल्लेबाजी से MI की लुटिया डुबाई। हार्दिक के इन तीन आत्मघाती फैसलों के कारण MI की दूसरे मुकाबले में शर्मनाक हार आई। जी हां गुरु, अगर हम बात करें MI वर्सेस एसआरएच मुकाबले की, तो यह मुकाबला अपने आप में ऐतिहासिक मुकाबला साबित हो गया। इस मुकाबले में एक नहीं, दो नहीं, बल्कि कुल 36 छक्के लगे और पहले बल्लेबाजी करते हुए एसआरएच टीम ने ipl के इतिहास का सर्वाधिक स्कोर बना दिया। 36 छक्के इस पूरे पूरे मुकाबले में लगे और हार्दिक की कप्तानी बौनी साबित हो गई यहां पर। और वहीं बात करें दूसरे कप्तान patcumminst की, तो वो कप्तान चला इस पूरे मुकाबले में सीना तान, गेंदबाजी में लीड किए फ्रंट से, अपने गेंदबाजों को लेंथ बताया, अपने गेंदबाजों को ट्रिक बताया, गुरु मंत्र दिया। तो वहीं hardikpandya पूरे मुकाबले में उनका सुधबुध खोया रहा। Over confident Pandya, kung fu Pandya पूरी तरीके से परास्त नजर आए। अपने इस रिपोर्ट में हम देखने वाले हैं कैसे इस मुकाबले को MI हारा, उसमें कितना बड़ा रोल है hardikpandya का, वो कौन से ऐसे तीन फैसले रहे पांड्या के जो आत्मघाती शामिल, आत्मघाती साबित हुए, जिसके कारण MI को ये शर्मनाक हार झेलनी पड़ी। इन सभी बातों की हम समीक्षा करेंगे, उन तीन कारणों पर नजर डालेंगे। लेकिन गुरु, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी व्यूअर्स से यही आग्रह है, यही अनुरोध है कि अगर आपको हमारे अपडेट्स पसंद आते हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, हाँ Facebook पेज पे वीडियो देख रहे हो तो Facebook पेज को भी जरूर लाइक कर दीजिएगा, Facebook पेज को फॉलो कर लीजिएगा, कमेंट सेक्शन में कमेंट दाग दीजिए। आ जाते हैं सबसे पहले सबसे खास फैसले पर नजर डाल लेते हैं। तो ये जो hardikpandya हैं, ये बुमराह का कैसा प्रयोग कर रहे हैं किसी को समझ नहीं आ रहा है। MI के जो पहले कप्तान थे rohitsharma, वो बुमराह को शुरुआती दो ओवर में लगाते थे, बीच में अगर कोई पार्टनरशिप आ गई तो उसको तोड़ने के लिए एक ओवर, फिर लास्ट में ओवर उनके बचाकर रखते थे एक या दो ओवर। लेकिन hardikpandya किस तरीके से बुमराह का इस्तेमाल करना चाहते हैं यह समझ में नहीं आया। एक ओवर लगाया, उसके बाद जब abisheksharma ताबड़तोड़ अंदाज में खेल रहे थे, हेड आतिशी पारी खेल रहे थे, उसके बाद बात करें तो मार्करम भी चौके और छक्के लगा रहे थे, उसके बावजूद बुमराह पूरे के पूरे 10 ओवरों तक मात्र एक ओवर करते हैं। hardikpandya कतई प्रयास नहीं करते हैं कि इस मोमेंटम को ब्रेक किया जाए। कोई भी गेंदबाज सफल नहीं हो रहा था। दिग्गज दिग्गज गेंदबाज, चाहे वो कोएटजे हो, चाहे वो भैया पीयूष चावला हो, चाहे वो शम्स मुलानी हो, सबको आड़े हाथों लिया जा रहा था abisheksharma द्वारा, क्लासेन द्वारा, उससे पहले बात करें तो हेड द्वारा, लेकिन बुमराह का प्रयोग नहीं किया गया। यह सवाल ये निशान है कि hardikpandya अपनी कप्तानी में बुमराह का प्रयोग कैसे करना चाहते हैं, ये खुद बुमराह नहीं समझ पा रहे हैं। बात करें दूसरे बड़े आत्मघाती फैसले की, तो ये जो MI टीम मैनेजमेंट है ना, ना यहां पर ओवर कॉन्फिडेंट चीजें बहुत ज्यादा हो रही हैं। tilakvarma जब अर्धशतक मार लेते हैं तो कहते हैं घबराओ मत, मैं हूं, वो ओवर कॉन्फिडेंस वहां पर झलकता है। ये जो निगेटिव एटीट्यूड है hardikpandya का, वो MI के ड्रेसिंग रूम में हावी होता हुआ नजर आ रहा है और इसी के कारण जब वहां पर रणनीतियां बनी तो सिर्फ और सिर्फ क्लासेन के खिलाफ रणनीतियां बनी गुरु। वो आउट ऑफ सिलेबस कौन आ गए? abisheksharma। आउट ऑफ सिलेबस कौन आ गए? Travis Head। बिल्कुल भी रणनीति नहीं बनी थी इन बल्लेबाजों के खिलाफ, बिल्कुल भी MI के गेंदबाज तैयार नहीं थे। सिर्फ और सिर्फ यही रणनीति बनी थी कि जब क्लासेन आएंगे एक भी स्पिनर का प्रयोग नहीं किया जाएगा, बुमराह का इस्तेमाल होगा, वहीं पर हम लोग धाराशाही करेंगे क्योंकि क्लासेन के ही बलबूते एसआरएच टीम टिकी हुई है। लेकिन इस मुकाबले में हुआ क्या, जो ओवर कॉन्फिडेंस ड्रेसिंग रूम में भैया झलका था वो जब बाहर आया तो वहां पर आउट ऑफ सिलेबस कौन आ गए? abisheksharma। उनके खिलाफ कोई रणनीति नहीं तैयार थी। ये सब लोग जानते हैं कि abisheksharma स्पिन के बहुत बेहतर खिलाड़ी हैं, कैसे उनको टैकल किया जाए, कोई भी वहां पर प्रिपरेशन नहीं था, कोई भी प्लान नहीं था। फिर उसके बाद Travis Head out of syllabus आए, अचानक प्लेइंग इलेवन में आए। फिर अगर आगे की बात करें तो मार्करम ने भी अच्छी पारी खेली। तो ये जो आउट ऑफ सिलेबस खिलाड़ी आए भैया वो MI के लिए घातक साबित हो गए। सिर्फ और सिर्फ क्लासेन के लिए तैयारियां की गई थी और वहीं पर धोखा खा गई MI की टीम। 277 रन अपने आप में बड़ा स्कोर होता है। वहीं तीसरे फैसले की बात करें, तीसरे घड़ी की बात करें तो वो हार्दिक की बल्लेबाजी रही जिसने मात दिया खुद MI को। यह आत्मघाती फैसला है। 20 गेंदों पर मात्र 24 रन ऐसे बल्लेबाजों वाली पिच पर। वहीं बात करें जब हार्दिक आए तो बहुत आसमान नहीं छू रहा था रिक्वायर्ड रन रेट, साढ़े बारह का था गुरु, और इस पिच पर साढ़े बारह रनों का रिक्वायर्ड रन रेट बहुत नहीं होता है। एक छक्का एक चौका लगाते हैं फिर शांत हो जाते हैं। शांत क्यों होते हैं? क्योंकि हार्दिक को लगता है कि एक ओवर जो उमरान मलिक फेंकेंगे या एक ओवर जो मयंक मार्कंडे फेंकेंगे उसका मैं बखूबी इस्तेमाल करूंगा, उस पर खूब चौके छक्के लगाऊंगा और वहीं पर पूरे मोमेंटम को शिफ्ट कर लूंगा अपने फेवर में, और पूरी तरीके से हार्दिक का बल्ला उसके बाद सिंगल लेने के लिए देखता है, चौके और छक्के का ट्राई भी नहीं करते हैं। वहीं से मुकाबला एसआरएच अपने झोली में अपना पकड़ मुकाबले मजबूत कर लेता है, क्योंकि टिम डेविड भी आते हैं तो संघर्ष करते हुए दिखाई देते हैं और दोनों छोरों से लगातार 3 ओवर तक रन नहीं बनते हैं इतने हाई स्कोरिंग चेज पे। मतलब जो काम tilakvarma ने किया था, जो काम नमन धीर ने किया था, जो काम ईशान किशन ने किया था, जो काम ईशान किशन के पूर्व कप्तान rohitsharma ने किया था, उस पर पानी किसने फेरा? hardikpandya की एक वनडे वाली पारी ने 20 गेंदों पर 24 रन इस बल्लेबाजों वाली पिच पर। तो बहुत ही अपने आप को hardikpandya कोसेंगे, ऐतिहासिक चेज हो जाता है अगर ये 20 बालों पे 60 या 20 बालों पे 50 आ जाता hardikpandya का, और ऐसी पिच थी जहां hardikpandya बना सकते थे, लेकिन वही ओवर कॉन्फिडेंस, ये जो ओवर कॉन्फिडेंस इन खिलाड़ियों में MI के झलक रहा है वो आप रिजल्ट में देख सकते हैं। दो मुकाबले MI IPL 2024 में खेली है, दो के दोनों में हार का सामना करना पड़ा है। अगर सिलसिला इसी तरीके से आगे बढ़ता रहा तो चीजें कठिन हो जाएगी, हार्दिक के लिए कप्तानी करना मुश्किल हो जाएगा और डगर पनघट की मुश्किल हो जाएगी। इनको समझना पड़ेगा हार्दिक को कि बुमराह को कैसे प्रयोग करें, मैच सिचुएशन के हिसाब से अपने गेंदबाजों को कैसे लगाएं, क्योंकि अगर ये बीच में मोमेंटम ब्रेक कर देते बुमराह को लगाकर, ये abisheksharma का 50 से पहले विकेट निकाल लेते तो फिर वहां पर पार्टनरशिप की जरूरत पड़ जाती, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। सिर्फ और सिर्फ क्लासन के लिए तैयारियां की गई थी, आउट ऑफ सिलेबस खिलाड़ी आए, जिस कारण से MI को भुगतान करना पड़ा इस मुकाबले को 31 रनों से गवाकर। कमेंट सेक्शन में कमेंट दाग दीजिएगा कि भैया कैसे आप जिम्मेदार ठहराते हैं hardikpandya को इस हार का, या फिर एसआरएच ने अपने आप में बहुत अच्छी यहां पर बल्लेबाजी की जिस वजह से वो मुकाबला जीते। मिलते हैं अगले रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।